ये बोट रीसेलर्स के लिए जो अमेज़ोन से बहुत सारे प्रोडक्ट्स बाय करते हैं, मल्टीपल अकाउंट्स यूज़ करके प्रोडक्ट को बाय करते हैं। तो इसकी फंक्शनैलिटी मैं बता देता हूँ ये क्या क्या करेगा। जैसे कि ये प्रोडक्ट है, आप इसका लिंक दे दोगे बोट को, इस पे आएगा, लिंक यहाँ से कॉपी करके देना है बस, यहाँ पे आएगा और क्वांटिटी सेलेक्ट करेगा जो आप बताओगे। और अगर ये वाला फ्री वाला वर्जन सेलेक्ट करना है वो, नहीं तो subscribe now, subscribe and save वाला, ये वाला ऑप्शन भी है इस पर। तो इनको सिलेक्ट करेगा, क्वांटिटी सेलेक्ट करेगा और add to cart कर देगा। ऐसे दूसरे लिंक पे जाएगा और उस पर भी सेम चीज़ होगी। तो फिर बाद में ये कार्ट में आएगा और प्रोसीड टू बाय करेगा। जो भी कार्ट में जो भी items आपने डाल दी होंगी, उसके बाद एड्रेस को सिलेक्ट करेगा और पेमेंट ऑप्शन में पे ऑन डिलीवरी को सिलेक्ट करेगा अगर ये अवेलेबल हुआ। अगर ये नहीं है तो ये यूपीआई पे जाएगा और आपका यूपीआई आईडी इसमें डाल देगा और आपका ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा। आपके पास 10 मिनट होंगे पेमेंट कंप्लीट करने के लिए। इसके अलावा इसमें ऑप्शन होगा, ये जाएगा आपके कूपन्स कलेक्ट करने के लिए, अमेज़न पे में जाएगा और ऑल कैटेगरी रिवॉर्ड्स के अंदर यहाँ से जितने भी कूपन्स कलेक्ट नाउ के लिए होंगे उनको सबको कलेक्ट कर लेगा ये। ओके, सो ये इसकी फंक्शनैलिटी होगी। मतलब जो भी आप लिंक दोगे उसे कार्ट में ऐड करना, उसको ऑर्डर लगाना यूपीआई से या पे ऑन डिलीवरी से, जो भी कूपन्स होंगे उनको कलेक्ट करना। और ये एक अकाउंट की बात बता रहा हूँ मैं, लेकिन ये मल्टीपल अकाउंट्स में जा जा के ये चीज़ें करेगा, लिंक्स पे जाएगा और सारा वो प्रोसेस सारे के सारे अकाउंट्स में होगा। तो ये फाइल आपको मिलेगी, इसको आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। फिर अकाउंट्स फोल्डर के अंदर आपके अकाउंट्स सेव हो जाएंगे। अभी ये वाला मैंने पहले से कर रखा था, मैं डिलीट कर दे रहा हूँ। तो अकाउंट फोल्डर के अंदर अब कोई भी अकाउंट नहीं है। और accounts data, account data, address data, तो ये फाइल्स होंगी अगर फाइल का यूज़ करना है तो। अकाउंट्स डेटा में ही आपको ऐसे करके इस फॉर्मेट में डालना है अपना यूज़र नेम, पासवर्ड, जो भी अकाउंट्स होंगे। और एड्रेस डेटा में आपको इस फॉर्मेट में एड्रेस सेव कर देना है। सारे के सारे अकाउंट्स में एक तरह का ही एड्रेस यूज़ होगा जो आप इसमें सेव कर दें। फुल नेम है तो वो डबल डॉट्स मतलब कॉलम के अंदर डाल देना है, ऐसे ही यहाँ सिर्फ इन इन चीज़ों को हटा के अपने वाली चीज़ें डालनी है। और ये जो स्टेट है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्टेट को वैसे ही अक्षरों में लिखना है जैसे कि आपको यहाँ अमेज़ोन में आपकी स्टेट नज़र आ रही होगी। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे निकलेगी वो। आपको जब आप कोई एड्रेस ऐड करते हो तो उसमें जाना होता है। एड्रेस में गए, प्लस सिंबल पे क्लिक किया, हम नीचे गए, ये सारी डिटेल्स तो हमने पहले से ही डाल दी हैं तो इस पे चूज़ कर लिया। लेकिन यहाँ पे अगर चूज़ करना है तो ये स्पेलिंग कैपिटल अक्षर्स में है और जो भी स्पेस वगैरह है इसी फॉर्मेट पे रखना है। एड्रेस में वो home as a home select करके इसको ऐड करेगा। तो ये हो गया इसका बोट, बोट का बेसिक। तो अब हम दिखाएंगे आपको कि जो हमारा बोट है वो कैसे यूज़ करना है। ये आपके पास होगा अमेज़न बल्क बाय के नाम से, अभी कोई अकाउंट क्रिएट नहीं है हमारे पास, तो इस पर डबल क्लिक करेंगे तो दो विंडो खुलेंगी आपके पास, एक ये ब्लैक वाली और एक येलो वाली। ब्लैक वाली में आपको दिखेगा कि क्या बोट कर क्या रहा है इस टाइम, और ये जो है इसमें आपको यूज़र नेम डालना है अपना, जो मैं अप्रूव करके दूंगा। ये यूज़र नेम हर डिवाइस के लिए अपना होगा, एक डिवाइस में एक ही चलेगा। तो जैसे कि मैंने अपना डाला तो ये मेरे डिवाइस को रिकॉग्नाइज़ करा और यूज़र नेम को रिकॉग्नाइज़ करा और लॉगिन कर दिया इसने। अब ये है max accounts at a time, कितने अकाउंट एक साथ चलाने हैं। मतलब चलाने को तो मैं वन बाय वन जो भी अकाउंट्स होंगे इसमें वो सारे के सारे चलेंगे, लेकिन वो बता रहा है कि कितने चलाने हैं एक साथ। अगर मान लो मैंने पचास लिख दिया तो ये पचास के पचास अकाउंट एक साथ चलाएगा एक ही टाइम पे। दो लिखूंगा तो दो, वो डिपेंड करता है आपकी इंटरनेट स्पीड पे, आपके पीसी की स्पीड पे। और इसके बाद ये ऑप्शन आया कलेक्ट कूपन्स, इस पर आप क्लिक कर दोगे तो जो भी अकाउंट्स होंगे सबको लॉगिन कर करके उनके कूपन्स को कलेक्ट करेगा। सब हो जाएंगे तो ये रुक जाएगा। और यहाँ पे लिंक डालने हैं आपको, जितने भी लिंक डालने हैं डॉलर सिंबल डाल के सेपरेट करना है हर लिंक को, फिर दूसरा लिंक डाल देना है आपको ऐसे ही। तो डॉलर सिंबल डालना है फिर दूसरा लिंक डालना है, ये सीन है इसमें। यहाँ पे आपको डालनी है अपनी यूपीआई आईडी जिससे पेमेंट करनी होगी। यहाँ पे क्वांटिटी, जैसे आपने एक से ज़्यादा लिंक डाले तो उसी हिसाब से यहाँ पे क्वांटिटी भी डॉलर से सेपरेट करके लिख देनी है। पहले की क्वांटिटी लिखी फिर डॉलर, फिर इसमें आपको बताना है कौन से लिंक के लिए आपको सब्सक्राइब एंड सेव पे क्लिक करना है। तो एग्जांपल के लिए मैंने लिख दिया, अगर तीन लिंक थे तो ऐसे बताऊंगा कि पहले वाले के लिए करना है, दूसरे वाले के लिए नहीं, तो डॉलर से सेपरेट करके। ये डालने के बाद आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको देख सकते, देख पाओगे कि क्या हो रहा है, कि लोग कार्ट में ऐड हुआ है या ऑर्डर हो चुका है, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो उसमें। अकाउंट सेव करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन होंगे, एक तो मैनुअली और दूसरा होगा फाइल्स का यूज़ करके। तो पहले आपको मैनुअली दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको अकाउंट का नेम रख देना, लिख देना है, जो भी आपके अमेज़न अकाउंट का नेम होगा। अभी मैं टेस्ट नेम लिख दे रहा हूँ आपको दिखाने के लिए। ये मैनुअली वाला, वाला मैंने इसलिए डाला है क्योंकि कुछ अकाउंट होते हैं जो अप्रूवल मांगते हैं या कई बार कैप्चा आ जाता है, ओटीपी आ जाता है, तो उनको कैसे यूज़ करना है, तो उसके लिए ये मैनुअल वाला तरीका है। और इसके अलावा हमारे पास फाइल वाला तरीका भी है। तो क्या करना है आपको, पहले उस पर क्लिक करोगे तो वेबसाइट खुल जाएगी, लॉगिन कर लेना है, आपका एड्रेस भी डाल देना है इसमें आपने खुद से, और फिर इस ब्लैक वाली विंडो में आके एंटर दबा देना है। एंटर दबाने के बाद अकाउंट सेव हो जाएगा उस नाम से इस अकाउंट्स वाले फोल्डर में। ये देखिए ये बन गया इसमें। अभी दूसरा ऑप्शन था कि आपको अकाउंट्स फाइल्स का यूज़ करके automatically ही उसमें एड्रेस भी चला जाए, automatically वो लॉगिन हो जाए। तो यहाँ पे अकाउंट्स डेटा में आपको सारे के सारे अकाउंट्स डाल देने हैं यूज़र नेम पासवर्ड करके। फिर यहाँ आना है और नीचे क्लिक कर देना है इस पर। उससे पहले आपको यहाँ बताना पड़ेगा कि कितने कितने अकाउंट आपको एक साथ बनाने हैं। तो उसके लिए आप जैसे मैंने दो लिख दिया तो दो दो अकाउंट एक साथ उठाएगा। ये आपकी इंटरनेट स्पीड पे ही डिपेंड करेगा। अब मैंने मेरी लिस्ट में दो अकाउंट थे तो मैंने वहाँ पे दो लिख के, मतलब उठाएगा तो वो लिस्ट में से सारे के सारे ही, लेकिन एक साथ दो उठा रहा है वो एक साथ, वरना वो वन बाय वन उठाता, एक एक करके पूरी लिस्ट को चलाता। लेकिन मैंने दो लिख दिया इसलिए दो को एक साथ उठाया और लॉगिन करने का ट्राई कर रहा है और उसको सेव करने का ट्राई करेगा, लेकिन वो गलत यूज़र नेम पासवर्ड है तो ये हो नहीं पाएगा और अभी थोड़ी देर में वो एरर दे देगा। ये देखिए इनवैलिड लॉगिन और something went wrong, please check account, और अकाउंट का यूज़र नेम भी आपको बता देगा कि इसमें ये दिक्कत आ रही है, आप देख लो इसका पासवर्ड सही है या क्या सीन है। तो यही फंक्शनैलिटी है। अगर आपको कोई और भी फंक्शनैलिटी चाहिए होगी तो वो मैं इसमें ऐड कर दूंगा और आपको मैं ये सब कुछ सेटअप करके दूंगा आपके पीसी पे। आप मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हो नीचे डिस्क्रिप्शन में।